असलाम वालेकुम वेलकम टुटूरेंट यूप आज के इस लेक्शर में चैप्र 5 आइकम पार्ट 1 बिजनिस मैद बुकषाहिजमाल की चैप्र हेली ने लग कॉड़ेटिक एक्वेशन कुछ ने तो पहले जो हम कर रहे थे वो था अब हम करेंगे स्क्वाइर मेथर से तो बहुत ही ज्यादा सिंपल होता है कुछिन हम आए पास 5.98 जिसमें है एक्स स्क्वाइर माइनस 8x माइनस 9 अब हम यहां पर फेक्टराइजेशन तो नहीं कर रहें स्क्वाइर मेथड यूज करने तो उसके लिए हम सबसे पहले यह जो सी होता है उसे हम दूसरी तरफ ले जाएंगे यानिके एक्स स्क्वाइर माइनस 8x is equal to 9 इसके बाद जो यह x के साथ वैली होती है उसके हाफ का हमने स्क्वाइर दोनों तरफ प्लस करना होता है यानिके x square minus 8x 8 का half क्या होता है 4 so 4 का square क्या हो जाएगा 16 so plus का 16 इधर भी हो जाएगा और 9 plus 16 इधर भी हो जाएगा ठीक है अब यहाँ पर देखें तो formula apply हो सकता है कौन सा x square minus 8x plus 16 है ना तो यह देखें formula जो है apply होगा x minus 4 का whole square ठीक है यानिके a minus b whole square is equal to 9 plus 16 25 so taking square root on both side square root on both side तो यहाँ पर x minus 4 whole square square root आ गया is equal to 25 के उपर square root आया square root square cancel तो यह हो गया x minus 4 is equal to 25 का square लिया तो यहाँ पर आ गया plus minus का 5 ठीक है तो अब यहाँ पर x minus 4 is equal to 5 और x minus 4 is equal to minus 5 x is equal to 5 plus 4 और x is equal to minus 5 plus 4 so x is equal to 9 और x is equal to minus 1 तो आंसर आया 9 और minus 1 तो यह था question उमीद करती हूं कि आपको अच्छे समझ आ गया होगा मजीद exercises and questions के लिए चनल को कर दें subscribe and साथी अपने classmate and friends से share भी जरू करें and for more you can visit our website www.studentube.info Allah Hafiz